इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ हाव तो यूज दिस हैंडी फॉगी मशीन अब स्टेप बाइ स्टेप सारा प्रोसीजर देख लिए सबसे पहला काम हमको करना है हमको इस टैंक के अंदर डीजर और इनसेक्टिसाइड बनना है टैंक का कैपसिटी अराउन 2 L लीटर और डीजल है और सेख घितो की एवरी 1 L लीटर और जीजल में अराउन 5-10 AhmL इनसेक्टिसाइड बना है तो हम सबसे पहले टैंक को उपन करके उसमें डीजर और इंसेक्टिसाइड डालेंगे टैंक उपन करने के लिए सबसे पहले वाइट वाले बॉटल को उपन कर दीजे और इसको निकाल दीजे बिना वाइट बॉटल निकाले टैंक उपन नहीं होगा अब इसके tank को open करने के लिए simply इसको घमा भीजे मशीन को पकड़के और मशीन को ध्यान से side में रख दीजे किसी surface के ऊपर अब सबसे पहले चीज़ इसके अंदर around up to 2 liters of diesel add करना है 1 liter of diesel के अंदर अब 5-10 ml insecticide use करना है fogging के लिए अब इस the mixture is ready to be used अब इसके ओपर ध्यान से machine को बराबर align करके बंद कर दीजिए इसका threading का ध्यान दीजिए इसका alignment बराबर होना चाहिए वरना ये बराबर बंद नहीं होगा इसको बिल्कुल बराबर देख लिजिए कि सीधा इसके पर बैठ हिया है और फिर simply घुमा दीजिए, lightly घुमा दीजिए ये totally tight होके बंद हो जाएगा इसको बंद कर दीजिए ये उसके side का bottle है वो पानी के लिए है पानी इस machine में cooling के लिए जरूरी है bottle के अंदर हर बाइ use से पहले पानी जरूर भर ले बिना पानी भरे machine एक बार भी use नहीं करना है वरना इसका coil चोक होके खराब हो जाएगा bottle को पूरा पानी से भर लिजे up to the brim ये bottle जो पानी से भरी भी है उसको ध्यान से इस groove के अंदर लगा दीजिए ये देखिए bottle इसमें fit हो जाएगी और उसके बाद में ये pipe वादा connector इसमें डालके इसको सीधा रखके बंद कर दीजिए ये bottle का cap बंद हो गया और इसका pipe का खास तोर पे ध्यान दीजिए इसका pipe उपर नहीं रह जाए नहीं तो ये बाद में पानी सक नहीं करेगा pipe को पूरा नीचे तक कर दीजिए हम इसके अंदर diesel और insecticide डाल चुके हैं अभी हम इसके अंदर पानी भी डाल चुके हैं अब जो तीसरा step है हमको इस machine के अंदर gas can लगाना है और फिर ये machine ready to use हो जाएगी gas can लगानी को procedure काफी important है अब ध्यान से लेखिए gas can किस तरह लगाना है gas can को ले लिजे और इस regulator के अंदर इस gas can को fit करना है इसका पहले में एक बार without steps बोले कर देता हूँ और फिर वापस आपको explain करूँगा कि कैसे करना है अब मैं इस gas can को एक बार वापस से निकाल देता हूँ और आप स्लोली दिखाता हूँ कि gas can exactly इसमें fit कैसे करना है क्योंकि वो काफी important है और सही तरीके से करना ज़रूरी है तो ये ध्यान से देखिए gas can लगाने से पहले ensure कर लिजे कि regulator बंद होना चाहिए तो हम इसको एक बार negative side पे थोड़ा सा move करके देख लेते हैं अब ये रेगुलेटर खुला था अब ये टोटली बंद हो गया है इसको ज्यादा पुछ नहीं करना है वरना ये रेगुलेटर टूप जाएगा अब ये रेगुलेटर बंद है अब हम इसमें gas can लगाएंगे ये जो रेगुलेटर है ये बिल्कुल सीधा नहीं है इस gas can को बिल्कुल पैरलर रखिए चारो तरफ से इस उपर वारे रेगुलेटर को और फिर gas can को उपर की साइड से फकड़के यहाँ पर align करके machine को थोड़ा सा प्रेस करके gas can को उपर प्रेस करिए और anti-clockwise गुमा दीजिए gas can को regulator के बिल्कुल पैरलर रखना है ऐसा केड़ा नहीं रखना है या बिल्कुल सीधा नहीं रखना है बिल्कुल इसको पैरलर होना चाहिए इन दोनों का alignment बिल्कुल बराबर होना चाहिए machine के उपर यहाँ पर हाथ रखिए gas can को नीचे की साइड से मत पकड़िए उपर के साइड से पकड़िए ताकि pressure बराबर पड़े और नीचे solid surface के उपर रखे करिए हाथ में लेके मत करिए अब इसको उपर से प्रेस करके यहाँ से केन को बराबर angle में लगके प्रेस करेंगे और खाली anti-clockwise गुमा देंगे और केन फिट हो गया है इसमें हम गैस का कैम लगा चुके हैं अब अगला step है इसके regulator कर थोड़ा सा चालू करना ताकि गैस इसमें आगे जाना चालू हो जाए हम चालू करते है regulator हम तो गैस की आवाज आने लगी है और अब तुरंत ये ignition switch एक बार दभाएंगे और अब इसका coil का burning start हो चुका है और इसका coil पूरा red color का होने लगेगा इसका मतलब है कि machine is ready to use. Machine अब ready होगी है ये use करने के लिए अब हमको सबसे पहला step है इसका knob को fogging mode पे डाल दीजे और तुरंत अब हम डीजल को pump करने के लिए blue वाले button को press करेंगे और fog आना start हो जाएगा इसको continuously press करते रहिए, coil ज्यादा भी ज़्याद नहीं होनी चाहिए और बहुत बार बार भी प्रेस मत करिए वरना coil ज्यादा थंडी हो जाएगी और fogging नहीं होएगी मशीन स्टार्ट करने के बाद में regulator को gas को minimum कर दीजे ताकि ज्यादा gas नहीं जाए आपको आवाज से समझ में आ जाएगा कि gas कम हो चुकी है इतना भी कम मत कर दीजेगी कि बंद हो जाए लेकिन जितना minimum पे आगे बरना चालू है उतना इसको कम कर दीजे regulator से अगर वह बाई चांद बंद हो जाता है तो आप खोड़ा सा positive side पे घुमा के उसको वापस से ignition उसमें चालू हो जाएगा लीले बटन को प्रेस करते जाए कम से कम एक मिनित के अंदर दस से बारा बार कॉइल ज्यादा गरम हो के लाल भी नहीं होना चाहिए at the same time बहुत ठंडा भी नहीं होना चाहिए बहुत बार ज्यादा भी प्रेस करिए वरना ज्यादा डीजल सप्लाई से कॉइल ज्यादा ठंडा हो जाएगा और एकदम कम इसको प्रेस करेंगे तो कोईल जलने का चंसिज है तो फोड़ा-फोड़ा समय में इसको प्रेस करके रहेगी अब हमारा फॉगिंग प्रोसेस बंद करने का आपको तरीका में बताता हूँ सबसे पहला प्रोसेस है गैस का सप्लाई टोटली बंद कर दीजे नेगेटिव पे गुमा के गैस का रेगुलेटर से सप्लाई टोटल बंद हो गया है आप देख सकते हैं कि कोईल के अंदर अब इगनीशन नहीं बचा है बट स्टिल हम लोग इसको चार-पाच बर प्रेस करके थोड़ा और फॉगिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं क्योंकि अभी भी कोईल गरम है इससे अपका गैस भी सेव होगा और कोईल भी जल्दी ठंडा हो जाएगा अब फॉगिंग का प्रोसेस आज के लिए खतम हो गया है तो सबसे पहले गैस कैन को वापस उपर से पकड़के लोग वाइस गुमाईए तो गैन निकल जाएगा इसको कूलिंग मोड पे नॉप को गमा दीजेए ये नॉप कूलिंग मोड के उपर आ गया है और अब हम स्लोली पम्प से वाटर पंप करेंगे immediately आपका fogging खतम होने के within 5 to 10 seconds हम pump से cooling का process start करेंगे ताकि coil पानी से पूरी तरह से भुल जाए अगर ये coil हमने immediately नहीं धुई तो coil पुला चोग हो जाएगा और machine का coil replace करना पड़ेगा पूरा clear water आना चाहिए जिसका मतलब है कि कोईल अब पूरी तरह से clean हो गई है पूरा water tank completely empty कर दीजे fogging का process over हो गया है लेकिन आपको ध्यान देना है coil अभी भी थोड़ा गरम हो सकता है तो एक तो process के समय या process के बाब भी coil के ओपर हाथ ना लगा है और दूसरा खास कवर पे ध्यान देने की चीट है, gas can को machine के साथ में रखके नहीं छोड़ दे क्योंकि अगर coil थोड़ा भी गरम होगा तो can के bursting का chances है इसके लिए हमेशा can को safety purpose के लिए machine से धूर रखें और even after the use